हे एवरीवन, इस वीडियो के अंदर मैं आपको Political Science के फोर और सिक्स मार्क के मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बताऊंगा बुक वन से। तो काफ़ी बच्चों की डिमांड थी कि जो मेरी Short Videos के अंदर Important Questions मैंने बताए थे उनके आंसर्स आपको नहीं मिल रहे, और आप में से काफ़ी की डिमांड थी कि हमें बताओ कि कैसे आंसर्स को लिखा जाए, कैसे प्रेजेंट करें एग्जाम के अंदर। दैट्स वाई यहाँ पर मैं वीडियो बना रहा हूँ। यही पर्पस है वीडियो बनाने का कि जो भी Important Questions है वो मैं आपको बताऊंगा और साथ में आंसर्स भी बताऊंगा, ठीक है। सो ये पार्ट वन है, इसके अंदर मैं आपको ये वाली जो बुक है आपकी ये कवर करूंगा। ये Questions बहुत इंपॉर्टेंट है, स्टार लगा लेना इन Questions पे, ठीक है। यहाँ पर देखो मैं जो भी Questions के आंसर्स आएंगे उनको प्रॉपर तरीके से, मतलब यहाँ पर मैं पूरा एक्सप्लेन नहीं करूँगा उनको, मतलब डिटेल में एक्सप्लेन नहीं करूँगा क्योंकि मैं Revision वाली वीडियो में एक्सप्लेन कर चुका हूँ। खाली मैं आपको पॉइंट्स पॉइंट्स बताऊँगा कि आपको इस तरीके से एक्सप्लेन करना है, ठीक है। तो आप एक काम करना, पहले मैं आपको ऊपर आई बटन पे लिंक प्रोवाइड कर दूंगा, दो मेरी Revision वीडियो हैं, दो पार्ट हैं, पार्ट वन पार्ट टू, उनको आप देख लेना। उसके बाद अगर आप इसको देखोगे वीडियो को तो आपको आपको काफ़ी समझ में आएगा और आप जो भी Questions के आंसर्स हैं उनको जो मैं आपको बताऊंगा वो उनको समझ भी पाओगे और एग्जाम में लिख भी पाओगे, ठीक है। तो हम एक तरीके से वन शॉट क्विकली देखेंगे Questions और उनके आंसर्स को, ठीक है। तो आप रीड भी करते जाना और अगर आप चैनल पे नए हो तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन ऑन कर लेना, इससे आपका बेनिफिट है, आपकी वीडियो कोई भी मिस नहीं होगी, ठीक है। सो हम आगे बढ़ते हैं और मैं स्टार्ट करता हूँ। यहाँ पर मैं आपको एक चीज़ बता दूं, जो भी मैं आपको फोर मार्क के क्वेश्चन बताऊंगा वो सिक्स मार्क की फॉर्म में भी पूछे जा सकते हैं और सिक्स मार्क के क्वेश्चन फोर मार्क के क्वेश्चन की फॉर्म में भी पूछे जा सकते हैं। सो प्रिपेयर रहना, ठीक है। तो हम स्टार्ट करते हैं। आपकी, आपका ये वाला चैप्टर है न्यू सेंटर्स ऑफ पावर। इसके अंदर क्वेश्चन है explain the economic and military influence of European Union. Four mark का क्वेश्चन है ये। तो आपको इकोनॉमिक की फील्ड में इन्फ्लुएंस बताना है यूरोपियन यूनियन का। तो ये आप, आप यहाँ पर बता सकते हो कि देखो ये सेकंड बिगेस्ट इकोनॉमी है, इसकी जीडीपी काफ़ी ज़्यादा है, सेवनटीन ट्रिलियन डॉलर इसकी जीडीपी है। इसकी जो करेंसी यूरो है वो क्या कर रही है, डोमिनेंस प्रोवाइड कर रही है यूएस के डॉलर को। इसका ट्रेड भी काफ़ी ज़्यादा हमें देखने को मिलता है, ठीक है। उसके साथ साथ यहाँ पर हम देख सकते हैं इसके कुछ नेबर्स है ना, मतलब कि एक तरीके से इसके कुछ मेंबर्स यूरोपियन यूनियन के वो क्या कर रहे हैं, एशिया और अफ्रीका में भी अपना इन्फ्लुएंस बढ़ा रहे हैं और इनका अच्छा खासा रोल है इंटरनेशनल ऑर्गेनाइजेशन में जैसे कि डब्ल्यूटीओ। उसके बाद मिलिट्री की फील्ड में आप बता सकते हो इनकी जो आर्मी है काफ़ी पावरफुल है, काफ़ी काफ़ी खर्चा कर रहे हैं, एक्सपेंडिचर कर रहे हैं डिफेंस की फील्ड में। फ्रांस के पास न्यूक्लियर वेपन्स हैं, ये इंपॉर्टेंट सोर्स है स्पेस और कम्युनिकेशन टेक्नोलॉजी का। उसके साथ साथ यहाँ पर इनका हर फील्ड में इन्फ्लुएंस है, इकोनॉमी की फील्ड हो गई, पॉलिटिकल फील्ड हो गई, सोशल फील्ड हो गई, है ना। लेकिन यहाँ पर एक छोटी सी प्रॉब्लम भी है, कुछ कंट्रीज़ ऐसी हैं जिनकी खुद की अपनी फॉरेन पॉलिसी है, थोड़ा ये मिलके नहीं चलते कुछ कुछ मैटर्स में, ठीक है। तो आपको इस तरीके से प्रेजेंट करना है। फोर मार्क का है, इसको टू मार्क का डिवाइड कर लो, इसको टू मार्क का डिवाइड कर लो, इसमें आप दो पॉइंट लिख देना, इसमें भी आप दो या तीन पॉइंट लिख सकते हो, बस चार मार्क आपके बन गए। इस तरीके से आपको प्रेजेंट करना है, राइट। चलिए ये क्वेश्चन देखो सिक्स मार्क की फॉर्म में कैसे आएगा, यहाँ पर आपसे पॉलिटिकल का भी पूछ लेंगे, ठीक है। तो आपको उसके अकॉर्डिंग मेंशन करना है।
यहाँ पर हमारा दूसरा क्वेश्चन है, आपको बताने हैं चार फीचर आसियान के। तो देखो इन्हें क्या करना है, इकोनॉमिक ग्रोथ करनी है, सोशल प्रोग्रेस करनी है, कल्चरल डेवलपमेंट करना है, पीस एंड स्टेबिलिटी मेंटेन करके रखनी है, ठीक है। उसके बाद आसियान वे वाला पॉइंट आप मेंशन कर सकते हो यहाँ पर, है ना। और उसके बाद यहाँ पर टू थाउजेंड, 2003 में इन्होंने क्या किया, इन्होंने अपनी जो आसियान है उसको एक तरीके से ब्रॉड कर दिया तीन कम्युनिटी बनाकर, जैसे कि सिक्योरिटी कम्युनिटी इन्होंने बनाई, इकोनॉमिक कम्युनिटी बनाई और सोशो कल्चरल कम्युनिटी इन्होंने बनाई, ठीक है। इनके अपने अपने अलग अलग ऑब्जेक्टिव्स थे। तो चार पॉइंट आप मेंशन कर दोगे आसियान के बारे में कि किस लिए ये बनाया गया ग्रुप और क्या इसके फीचर्स हैं, है ना, क्या ये करना चाहते हैं। तो ये चाहते हैं कि हमारी सोशल प्रोग्रेस हो, हम मिलके चलें, इकोनॉमी डेवलप करें, कल्चरल डेवलपमेंट करें, पीस एंड स्टेबिलिटी मेंटेन रहे इनकी, राइट। तो आगे हम चलते हैं, हमारा next question is about from the chapter South Asia in the contemporary world. और क्वेश्चन है, क्वेश्चन है मतलब आइडेंटिफाई करने, आपको कुछ ऐसे फैक्टर्स बताने हैं जिनकी वजह से पाकिस्तान एक स्टेबल डेमोक्रेसी नहीं बना पाया। तो कौन-कौन से फैक्टर्स हैं? तो देखो इन्हें इंटरनेशनल सपोर्ट नहीं मिल पाई, ठीक है, और यहाँ पर जो मिलिट्री है वो पावरफुल रही, उसका डोमिनेंस काफ़ी ज़्यादा है। एक यहाँ पर चीज़ है कि दो देखो कुछ ऐसी कंट्रीज़ हैं यूएस जैसे कि, मतलब जैसे कि यूएस, ये क्या करती हैं अपने इंटरेस्ट की वजह से सपोर्ट करती है मिलिट्री वहाँ पर रहे पाकिस्तान में। अब इससे इनका क्या बेनिफिट होगा, इससे इनका बेनिफिट होगा कि ये जो मिलिट्री है वो क्या करेगी, टेररिस्ट जो ऑर्गेनाइजेशन है उनको पनपने नहीं देगी, उन, उनके जो भी वेपन्स है वो मिलिट्री के हाथ में आ जाएंगे, उससे टेररिज्म नहीं फैलेगा और उससे क्या होगा, यूएस जैसी कंट्रीज़ का फ़ायदा होगा, उन पे टेररिस्ट अटैक नहीं हो पाएंगे, ठीक है। तो आप इसको कैसे लिखोगे इंग्लिश में, the US and other countries have also supported military rule due to the fulfilment of their own interest, global Islamic terrorism and their apprehension that Pakistan nuclear arsenal might might fall into the hands of these terrorist group. तो इनको लगता है कि जो न्यूक्लियर वेपन्स इनके हाथ में लग जाएंगे टेररिस्ट ग्रुप्स के हाथ में, और उसकी वजह से यहाँ पर क्या होगा, उनके ऊपर प्रॉब्लम हो सकती है, टेररिस्ट अटैक हो सकता है, ठीक है, बड़ी बड़ी कंट्रीज़ पे। तो इन्होंने क्या किया हुआ है, the military regime in Pakistan was seen as a protector. तो इनके अकॉर्डिंग मिलिट्री जो है वो एक तरीके से प्रोटेक्टर है इनका, ठीक है, जिससे टेररिज्म नहीं फैलेगा, इसलिए इन्होंने सपोर्ट किया हुआ है। उसके बाद यहाँ पर नेक्स्ट पॉइंट है कि जो पाकिस्तान का कॉन्फ्लिक्ट हुआ है इंडिया के साथ, ठीक है, वो भी क्या करता है, पावरफुल बनाता है मिलिट्री को। क्योंकि क्या होता है कि कई सारे लोग यहाँ पर मानते हैं कि अगर मिलिट्री रूल नहीं होगा तो हमारे पास मतलब डेमोक्रेसी अगर होगी और पॉलिटिकल पार्टी वो ढंग से नहीं संभाल पाएंगी, ठीक है, और हमारी मिलिट्री की फील्ड में डेवलपमेंट नहीं हो पाएगी। लेकिन अगर यहाँ पर ये पॉलिटिकल पार्टीज़, यहाँ पर अगर मिलिट्री होगी, ठीक है, तो मिलिट्री की वजह से क्या होगा, वो एक तरीके से वहाँ पर अपने आप को डेवलप करेगी और जब भी हमारी लड़ाई होगी मतलब पाकिस्तान की इंडिया के साथ, तो वहाँ पर वो जीत सकते हैं, ठीक है। तो इनके अकॉर्डिंग ये है कि देखो, Pakistan conflict with India has made pro demo pro military groups more powerful.
Which have often said that the political parties and democracy in Pakistan are flawed, ठीक है, मतलब काम नहीं कर पाएंगी, है ना, that Pakistan security would be harmed. तो ये जो सेल्फिश माइंडेड पार्टीज़ हैं ये क्या कर, ये क्या करेंगी, ये एक तरीके से ढंग से काम नहीं कर पाएंगी, और इसकी वजह से क्या है, हमें आर्मी जो है, आर्मी का जो स्टे है, मतलब आर्मी जो वहाँ पर है वो ठीक है, उसकी पावर को जस्टिफाई माना जाता है, ठीक है। तो मतलब बेसिकली यहाँ पर कहने का मतलब यही है कि पॉलिटिकल पार्टी ढंग से संभाल नहीं पाएंगी, मिलिट्री यहाँ पर होगी, मतलब आर्मी होगी, मिलिट्री रूल, तो मिलिट्री डेवलप होगी, उससे क्या होगा, हमारा इंडिया के साथ इनकी लड़ाई होगी, तो ये जीत सकते हैं, अपने आप को पावरफुल बनाएंगे। तो उसकी वजह से जो मिलिट्री है वो पावरफुल बनती रही है अलग अलग टाइम पे। उसके बाद सोशल डोमिनेंस हमें देखने को मिलता है मिलिट्री का, क्लर्जी का, लैंड ओइंग एरिस्टोक्रेसी का, ठीक है, जिससे क्या कर देते हैं, क्विकली कूप कर देते हैं, तख्ता पलट कर देते हैं गवर्नमेंट का, ठीक है। तो यहाँ पर आप कोई भी चार पॉइंट को मेंशन कर देना, मैंने यहाँ पर आपको एक दो तीन चार, अच्छा चार ही पॉइंट है, ठीक है, ये पॉइंट आप मेंशन कर सकते हो। नेक्स्ट यहाँ पर क्वेश्चन है, आपको बताने हैं यहाँ पर इस चैप्टर से ग्लोबलाइजेशन से four negative consequences of globalisation on the people of India, ठीक है। सो यहाँ पर क्या हो रहा है, यहाँ पर जो भी एम एन सीज आ रही हैं उनकी वजह से क्या हो रहा है, एम एन सीज़ की वजह से फार्मर्स क्या कर रहे हैं, उन एम एन सीज़ से महंगे महंगे सीड्स परचेज कर रहे हैं। उससे क्या हो रहा है, अगर उनकी क्रॉप फेलियर हो जा रही है तो वो उनको पैसे वापस नहीं दे पा रहे हैं, जिसकी वजह से उन्हें सुसाइड करनी पड़ रही है, जो कि इंडिया में देखा जा रहा है, हो रहा है काफ़ी। ये बड़ी बड़ी एम एन सी क्या करेंगी, इनकी वजह से कॉम्पिटिशन बढ़ रहा है, ये दोनों पॉइंट्स आपस में कनेक्टेड है, कॉम्पिटिशन बढ़ रहा है उसकी वजह से हमारी कंपनीज को ख़रीदा जा रहा है। ग्लोबलाइजेशन की वजह से क्या हो रहा है, जो भी हमारे ट्रेड इन्वेस्टमेंट जैसे सेक्टर्स हैं उन्हीं पे फोकस किया जा रहा है, और कुछ ऐसे सेक्टर्स हैं जैसे कि हेल्थ, हाउसिंग, प्राइमरी एजुकेशन, इन पे फोकस नहीं किया जा रहा, ये नेगलेक्ट किए जा रहे हैं। तो आप ये पॉइंट भी लिख सकते हो, और यहाँ पर आप ये भी लिख सकते हो अनएम्प्लॉयमेंट ही बढ़ रही है, ठीक है। अब आप में से काफ़ी बच्चों का यहाँ पर डाउट हो सकता है कि अनएम्प्लॉयमेंट कैसे बढ़ रही है। देखो यहाँ पर ग्लोबलाइजेशन की वजह से स्किल लेबर की डिमांड बढ़ती जा रही है, उसके साथ साथ टेक्नोलॉजी बढ़ रही है, तो यही रीज़न है जिसकी वजह से कुछ फील्ड्स में तो एम्प्लॉयमेंट बढ़ रही है, लेकिन कुछ फील्ड्स में जो एम्प्लॉयमेंट है वो कम हो गई, ठीक है। तो आप ये वाला पॉइंट भी मेंशन कर सकते हो। नेक्स्ट यहाँ पर हमारे स्टार्ट होते हैं सिक्स मार्क के क्वेश्चन। तो तीनों चैप्टर से एक एक मोस्ट इंपॉर्टेंट मैंने क्वेश्चन उठाया हुआ है, ठीक है। तो आपका न्यू सेंटर्स ऑफ पावर वाला चैप्टर, इसके अंदर ये क्वेश्चन आ सकता है एग्जाम में, assess the six major factors responsible for the rise of Chinese economy. तो कौन कौन से फैक्टर्स हैं, तो देखो चाइना ने क्या किया हुआ है, चाइना ने China the model allowed China to use its resources to establish the foundations of an industrial economy. तो इन्होंने इंडस्ट्रियल इकोनॉमी सेटअप करी है। इन्होंने नाइनटीन सेवेंटीज़ में एक डिसीजन लिया, इन्होंने क्या किया, अपना जो आइसोलेशन था उसको ख़त्म किया और इन्होंने रिलेशन बनाने स्टार्ट किए यूएस के साथ, ताकि यूएस की कंपनी वहाँ पर आके इन्वेस्ट करें चाइना में, है ना। इनके जो लीडर थे जहो एनलाई, इन्होंने क्या किया, चार मॉडर्नाइजेशन लेकर आए नाइनटीन सेवेंटी थ्री में, जहाँ पर इन्होंने एग्रीकल्चर, इंडस्ट्री, साइंस और टेक्नोलॉजी को और मिलिट्री को डेवलप किया, ठीक है। 1978 में इनके लीडर डेंग ज़ाओपिंग, इन्होंने क्या किया, ओपन डोर पॉलिसी अनाउंस करी। इसको इकोनॉमिक रिफॉर्म्स भी कहा जाता है। इसके अंदर इन्होंने क्या किया, अपनी इकोनॉमी को, अपनी कंट्री को ओपन कर दिया और बाहर की कंपनी को अलाउ कर दिया कि आप आइए और हमारी कंट्री में इन्वेस्ट करो, ठीक है, और कैपिटल लेकर आओ, टेक्नोलॉजी लेकर आओ। उसके साथ यहाँ पर इन्होंने क्या किया, मार्केट इकोनॉमी लेकर आए। ये शॉक थेरापी की तरफ नहीं गए, ठीक है। इन्होंने क्या किया, अपनी इकोनॉमी को स्टेप बाय स्टेप ओपन किया, मतलब एक साथ ही ओपन नहीं किया इन्होंने अपनी इकोनॉमी को, जो कि शॉक थेरापी में हुआ था, ठीक है। इन्होंने क्या किया, अपनी इकोनॉमी को स्टेप बाय स्टेप ओपन किया टाइम के अकॉर्डिंग। इन्होंने क्या किया, ट्रेड बैरियर्स को हटाया स्पेशल इकोनॉमिक जोन्स में। तो स्पेशल इकोनॉमिक जोन्स के बारे में मैंने आपको Revision वीडियो में बताया था, ये ऐसे जोन्स होते हैं जहाँ पर आ, सारी फैसिलिटीज़ अवेलेबल होती है ताकि कल को बाहर की कंपनी आए तो वो इस जगह में आके अपनी कंपनी को स्टैब्लिश कर सके, ठीक है। तो ट्रेड बैरियर्स को यहाँ पर हटाया गया और ऐसे इकोनॉमिक स्पेशल इकोनॉमिक जोन्स को अलग अलग पार्ट में आ, एक तरीके से सेटअप किया गया, ठीक है, ताकि जो फॉरेन इन्वेस्टमेंट है वो अट्रैक्ट हो। इन्होंने क्या किया, एक तरीके से अपना जो स्टैग्नेशन का पीरियड था जहाँ पर डेवलपमेंट नहीं हो रही थी, स्टैग्नेशन मतलब जहाँ पर ग्रोथ नहीं होती है, उसको इन्होंने ख़त्म किया। और इन्होंने क्या किया, प्राइवेटाइजेशन ले लेकर आए वो एग्रीकल्चर में, जिससे इनकी एग्रीकल्चर प्रोडक्शन बढ़ी और रूरल इनकम बढ़ी, मतलब फार्मर की इनकम बढ़ी। तो यहाँ पर एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ, आठ पॉइंट है, कोई भी छः पॉइंट थोड़े थोड़े डिटेल में, मतलब ऐसे ही जहाँ पर लिखे हुए हैं जो यहाँ पर, वो एक्सप्लेन कर देना, मार्क्स मिल जाएंगे, ठीक है। लेकिन यहाँ पर आपको ना इनके नाम भी लिखने हैं, जैसे कि ये वाले जो लीडर हो गए, इनके नाम ज़रूर लिख के आना, इनके नाम की प्रैक्टिस कर लेना, थोड़े से अजीब है लेकिन कर लेना प्रैक्टिस। उसके बाद हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है सिक्स मार्क का, साउथ एशिया और कंटेम्प्रेरी वर्ल्ड से। क्या क्वेश्चन है, examine the three major areas of conflict between India and Pakistan. तो आपको इंडिया और पाकिस्तान में तीन ऐसे एरिया बताने हैं जहाँ पर कॉन्फ्लिक्ट है इंडिया और पाकिस्तान के अंदर, राइट। सो कई सारे फैक्टर्स हैं, जैसे कि कश्मीर का इशू आप बोल सकते हो कि डिस्प्यूट है कश्मीर का इशू जो कि 1948 में स्टार्ट हो गया था। उसके बाद हमारी इंडिया की गवर्नमेंट क्या करती है, पाकिस्तानी गवर्नमेंट को ये ब्लेम करती है कि आप क्या करते हो, हमारे जो कश्मीर के पीपल हैं उनको क्या करते हो, एक तरीके से बोलते हो कि वो हमारे अपनी कंट्री के ऊपर ही एक तरीके से अटैक करे टेररिस्ट, और उनके बदले उन्हें पैसे दिए जाते हैं। तो देखो यहाँ पर पढ़ो इसको, both the government continue to be suspicion or suspicious of each other. The Indian government has blamed the Pakistan government for using a strategy of low-key violence by helping the Kashmiri militants with arms, training, money and protection to carry out terrorist strikes against India. मतलब इनको बोला जाता है कि इन्हें पैसे दिए जाते हैं, ट्रेनिंग दी जाती है कि आप क्या करो, इंडिया के अगेंस्ट में टेररिस्ट स्ट्राइक करो, ठीक है। उसके साथ साथ यहाँ पर मैंने आपको Revision वीडियो में भी बताया था, सियाचिन ग्लेशियर को लेके फाइट है, ठीक है, शेयरिंग ऑफ रिवर को लेकर फाइट हो रही है हमारे बीच में, जो कि इंडस रिवर को लेकर हुई थी।
और वर्ल्ड बैंक वहाँ पर आया था, ट्रीटी साइन कराई थी उसने, ठीक है। उसके बाद 1971 में क्या हुआ, बांग्लादेश क्राइसिस हुआ, जिसमें हमने जो ईस्ट पाकिस्तान जो कि आज का बांग्लादेश है उसकी हमने हेल्प करी और हमारी लड़ाई हुई किसके साथ, पाकिस्तान के साथ। उसके बाद यहाँ पर कारगिल वाली लड़ाई होती है और आप पुलवामा अटैक जो हुआ था 2019 में, आप उसके बारे में भी यहाँ पर एक्सप्लेन कर सकते हो, ठीक है। तो यहाँ पर ये कॉन्फ्लिक्ट के एक तरीके से पॉइंट्स हैं, एरियाज हैं जहाँ पर कॉन्फ्लिक्ट होता है। तो देखो जो भी यहाँ पर आप देख सकते हो, यहाँ पर मैं इसको इरेज करूँ तो जो भी इंपॉर्टेंट पॉइंट है उनको मैंने हाईलाइट किया हुआ है। जैसे कि कश्मीर, आप इन पॉइंट्स को पढ़ लो, देखो आप इन पॉइंट्स को पढ़ लोगे और आपके माइंड में आपको समझ में आ चुका है कि अच्छा कश्मीर को लेके क्या लड़ाई हो रखी है, तो आप लिख पाओगे। लेकिन आप क्या होता है कि ना आप पॉइंट्स में एक तरीके से कंफ्यूज हो जाते हो, कौन कौन से पॉइंट्स है, सारे पॉइंट याद नहीं रहेंगे, तीन चार रहेंगे वो या आप लिख के आ जाओगे। ऐसा नहीं करना, इसलिए मैंने इनको देखो ब्लेम वाला पॉइंट है उसको हाईलाइट कर दिया कि क्या ब्लेम किया जाता है, सियाचिन ग्लेशियर वाला, रिवर वाला, बांग्लादेश वाला और कारगिल। अपनी नोटबुक में यही पॉइंट्स को लिख लो और जब आप एग्जाम देने जाओगे ये छः के छः पॉइंट, कश्मीर, ब्लेम्ड, सियाचिन ग्लेशियर, इनको पढ़ लेना, आपको पूरी कहानी याद आ जाएगी। जो मैंने आपको इस वीडियो में बताया आपको पूरा याद आएगा, ठीक है। तो ऐसी आप टेक्निक को यूज़ कर सकते हो, मैंने भी अपने टाइम में इनको यूज़ किया था। नेक्स्ट यहाँ पर आपका चैप्टर है जो कि है ग्लोबलाइजेशन के बारे में, ठीक है। सो सिक्स मार्क का क्वेश्चन है यहाँ पर, ग्लोबलाइजेशन एक मल्टी डायमेंशनल कॉन्सेप्ट है, आपको एक्सप्लेन करना है इसको एग्जाम्पल्स के साथ। तो यहाँ पर पॉलिटिकल कॉन्सिक्वेंसेज, इकोनॉमिक कॉन्सिक्वेंसेज और कल्चरल कॉन्सिक्वेंसेज आपको मेंशन करने हैं, ठीक है। तो देखो पॉलिटिकल के अंदर ये माना जाता है कि इससे जो स्टेट की पावर है वो कम हो रही है गवर्नमेंट की, लेकिन कुछ लोग ऐसा बिलीव भी करते हैं कि पावर कम नहीं हो रही बल्कि बढ़ भी रही है कुछ एरियाज़ में, ठीक है। उसके बाद इकोनॉमी की फील्ड में आप मेंशन कर सकते हो कि यहाँ पर क्या हो रहा है, इकोनॉमिक फ्लो हो रहा है, इन्वेस्टमेंट आ रही है, बड़ी बड़ी यहाँ पर कंपनीज आती हैं जो एक तरीके से रोजगार प्रोवाइड करती है हमारे पीपल को, है ना। जो रोल है I am F, W T O जैसे ऑर्गेनाइजेशन का वो बढ़ता जा रहा है, ठीक है। उसके बाद यहाँ ये भी ये भी बोला जाता है इकोनॉमिक ग्लोबलाइजेशन के अंदर कि इससे क्या हो रही है, इकोनॉमिक ग्रोथ हो रही है। तो देखो बाहर की कंपनी इंडिया में आएंगी, वो रोजगार प्रोवाइड करेंगी, इन्वेस्टमेंट बढ़ेगा, हमारे लिए चॉइसेस भी हमारे लिए आएंगी, है ना, और टेक्नोलॉजी आएगी। तो इस तरीके से हम बोल सकते हैं कि हमारी डेवलपमेंट होती है। So usually economic globalization involves greater economic flows among different countries of the world. Economic flows in various forms like commodity का, कैपिटल का, पीपल का, इन सब का फ्लो हो रहा है और इन्वेस्टमेंट बढ़ती जा रही है। It also draws attention towards the role of I M F and W T O in determining economic policies around the across the world. उसके बाद यहाँ पर एक तरीके से आप बोल सकते हो, ये भी बोला जाता है, और यहाँ पर आप देखो, यहाँ पर आपने एक पॉजिटिव पॉइंट मेंशन किया पॉलिटिकल के अंदर और ये नेगेटिव है। वैसे यहाँ पर ये दो पॉइंट पॉजिटिव के हैं, ठीक है। आप नेगेटिव का क्या मेंशन कर सकते हो कि इससे क्या होगा, जो कि मैंने आपको अभी बताया था कि हमारी जो कंपनीज है वो बंद हो जाएंगी कंपटीशन की वजह से, उनको बड़ी बड़ी एम एन सीज द्वारा खरीद लिया जाएगा। तो आप ये वाला पॉइंट भी मेंशन कर सकते हो। तो यहाँ पर कोई मेंशन नहीं किया कि आपको पॉजिटिव या नेगेटिव ही बताना है, कोई भी आप मतलब दोनों आप बता सकते हो, राइट। यहाँ पर क्वेश्चन ये है कि मल्टी डायमेंशनल कॉन्सेप्ट है, तो आपको डिफरेंट डायमेंशंस आपने बता दी इसकी। अब आप नेगेटिव बताओ, पॉजिटिव बताओ, आपकी मर्जी है, दोनों आप बताना इसके अंदर। लेकिन अगर लिखा है कि पॉजिटिव बताने तो पॉजिटिव मेंशन करना, नेगेटिव में नेगेटिव, इतने तो आपको पता ही है, ठीक है। सो कल्चरल कॉन्सिक्वेंसेस के अंदर आप देख सकते हो, अगर हम पॉजिटिव देखें तो यहाँ पर हमारी चॉइसेस बढ़ रही हैं, बाहर का कल्चर आ रहा है तो हमें कई सारी नई नई चीज़ें देखने को मिलती हैं, जिससे हमारी एक तरीके से हम देख सकते हैं हमारे लिए चॉइसेस हैं, ठीक है। तो पहले हमारे पास कपड़े एक तरीके से हम बोल सकते हैं हमारा ट्रेडिशनल क्या था, कुर्ता पजामा, लेकिन अब हम जीन्स पहन रहे हैं और भी शॉर्ट्स वगैरह कपड़े पहने जा रहे हैं हमारे द्वारा। कई सारे हम चीज़ें हैं जैसे कि मैकडोनल्ड वगैरह, इनको यूज़ कर रहे हैं खाने में। तो हमारी हर चीज़ में, हमारे स्टाइल में, हमारे फैशन में चेंजेस आ रहे हैं, ठीक है। नेगेटिव आप यहाँ पर बोल सकते हो कि हमारा जो ट्रेडिशनल कल्चर है, हमारा जो ट्रेडिशनल कल्चर है उसको हम भूलते जा रहे हैं, ठीक है। तो ये आपका था, ठीक है। अगर आप ये जो मैंने पॉइंट्स पूरे बताए हैं इनको भी लिख लोगे पूरे एकदम अच्छे से तो आपको सिक्स नंबर आराम से मिल जाएंगे, ठीक है। कंफ्यूज मत होना, पॉजिटिव लिखूँ नेगेटिव लिखूँ, कोई भी आप लिख के आ सकते हो। ये जो स्लाइड में आपका आ रहा है पूरा लिख लेना, सिक्स मार्क मिल जाएंगे, ठीक है। तो इस टाइप से क्वेश्चन आ सकते हैं। मैंने यहाँ पर आपको सभी क्वेश्चंस को बता दिया जो भी इंपॉर्टेंट थे, सिक्स मार्क के, फोर मार्क के। आई होप आपने वीडियो को लास्ट तक देखा है, ठीक है, आपको समझ में आया होगा। एक बार इस वीडियो को और देख लेना, स्लाइड्स पे से रीड कर लेना जो भी क्वेश्चंस हैं। देखो एग्जाम में घबराना मत, डायरेक्ट क्वेश्चन कभी कभार नहीं आते हैं, ठीक है। वैसे ज्योग्राफी में आए थे मेरी वीडियो से क्वेश्चन, लेकिन डायरेक्ट कभी कभी नहीं आते, तो कुछ क्वेश्चंस इनडायरेक्ट भी पूछे जाएंगे, बट आपको समझना है, ठीक है, आपको समझना है कहना क्या चाह रहा है, और उसके बाद आप उसका आंसर लिखना। उसका जो मसाला आपको मिलेगा, डेटा मिलेगा, कंटेंट मिलेगा, वो मेरी वीडियो से ही आपको मिल जाएगा, ठीक है। कोई क्वेश्चन जैसे देखो दो क्वेश्चंस हैं, उनको मिला के एक क्वेश्चन पूछ लिया, जैसे कि पाकिस्तान के साथ हमारा कॉन्फ्लिक्ट भी है, हम यहाँ पर कोऑपरेट भी करते हैं, तो यहाँ पर आप दोनों चीज़ को मेंशन कर सकते हो, ठीक है। तो घबराना नहीं है कि आपको आप घबरा जाओ कि अरे ये क्वेश्चन कहाँ से आ गया, समझना उसको कहाँ से पूछा हुआ है, उसके अकॉर्डिंग लिखना, ठीक है, राइट। सो आई होप आपको वीडियो अच्छी लगी होगी। वीडियो को लाइक कर देना और चैनल को सब्सक्राइब कर देना। कई सारे सब्जेक्ट्स की जो भी आपके आने वाले पेपर हैं उनके लिए भी इंपॉर्टेंट वीडियोस अपलोड करूंगा, तो आपका कुछ नहीं जाएगा सब्सक्राइब करने में, और लाइक कर देना वीडियो को, इससे मुझे मोटिवेशन मिलती है। सो इस वीडियो में इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thanks for watching this video and as always God bless you all.